Hi guys, this is Ayush and welcome back to the channel. बात करेंगे कुछ नए swing trading stocks की। काफी अच्छे पैटर्न्स बने हैं चार्ट्स में, एक एक करके एनालाइज करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी मिड वीक अपडेट्स होते हैं, चाहे वो सेक्टर स्पेसिफिक हो, स्टॉक स्पेसिफिक हो, वहां पे वो डाल दिए हैं। काफी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं निफ्टी के एनालिसिस से। निफ्टी का अगर ये आप डेली चार्ट पकड़ेंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा है निफ्टी काफी बुलिश है। अभी ऑल टाइम हाई के आसपास निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी तीनों ही क्लोज करके गए हुए हैं। तो टोटल मार्केट सेंटीमेंट मुझे बुलिश दिख रहा है। अभी यहाँ पे जो प्रीवियस हाई था हमारे पास 22,500 का ये लेवल है, यहाँ पे फाइनली इसने अप्रोच किया है 3-4 दिन पहले। प्राइस ने ये जो 2050 का हमारा बैंड है इसके अंदर इसने टेस्ट करा, यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम पकड़ा, उसके बाद 4 से 5 दिन एक डोजिया बनाई, एक साइडवेज मोमेंटम यहाँ पे निकल गया। उसके बाद यहाँ पे अब ब्रेकआउट के लिए मुझे रेडी दिख रहा है। आइडियली ऐसे जो केसेस हैं ऊपर के साइड ब्रेकआउट होते हैं तो हम ये एज्यूम करेंगे 90% चांसेस बन रहे हैं। अगर ये प्राइस 22,550, ये जो हाइज है ना 22,550 या फिर 600 मान लीजिए, ये हाइज अगर क्रॉस होते हैं, यहाँ पे एक घंटे सस्टेन भी कर जाता है ना, तो एक अच्छा मोमेंटम आपको 22,800, 23,000 तक भी देखने को मिल सकता है निफ्टी के चार्ट में। Now second case, what if ये नहीं होता है, अगर प्राइस वापस से ये जो लो है ना इसको वापस से क्रॉस करने लगता है। लेट्स एज्यूम कि प्राइस ने ऊपर गया, यहाँ पे एक कंसोलिडेशन किया, उसके बाद ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है, तो जो लोग भी लॉन्ग करके बैठे हुए हैं उनका स्टॉप लॉस कहाँ होना चाहिए? आइडियली ये जो रेंज है उसके नीचे रखते हैं, और यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 200 पॉइंट है भी 22,300 के आसपास, तो ये लेवल नीचे के साइड क्रॉस नहीं होना चाहिए। अगर 22,300 वापस से क्रॉस होता है तो ये वापस से हो सकता है 22,000 के लेवल्स के पास फिर से आ जाए, अ, 50 मूविंग एवरेज को अपने टेस्ट करना है। तो ये यहाँ पे फिर से एक महीने पूरा पूरा साइडवेज निकाल देगा अगर इसने वापस से 22,300 को क्रॉस किया, जिसके चांसेस थोड़े से कम बन रहे हैं। अ, पूरी पूरी उम्मीद है कि ये ऊपर के साइड इसको निकाल देगा। सेम स्ट्रक्चर बैंक निफ्टी में बन रहा है। अगर बैंक निफ्टी का आप चार्ट देखेंगे तो ये काफी स्ट्रांग है। प्रीवियस डे पे भी अगर आप देखेंगे तो पिछले 4-5 दिन से निफ्टी डोजिया बना रहा है, लेकिन इसने 4-5 दिन में क्या किया है, 47,000 से लेके 48,500 के आसपास इसने एक रैली दी है। अब ये रैली थोड़ी सी मुझे ओवर स्ट्रेच दिख रही है। अब ओवर स्ट्रेच क्या ब्रेकआउट नहीं कर सकता? ऑब्वियसली कर सकता है। यहाँ पे दो केसेस हो सकते हैं, इधर यहाँ पे निफ्टी की तरह कंसोलिडेट करेगा फिर ब्रेकआउट करेगा, या फिर पहले ब्रेकआउट करेगा ऊपर से फिर रिटेस्ट करेगा फिर ये ऊपर जाएगा। तो दोनों ही केस में आपको एक एंट्री की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। या तो यहाँ पे इसको कंसोलिडेट होने दो, अगर होता है उसके बाद 48,600 का जो हाई है, आ, ये ब्रेक होता है तो एक एंट्री मिल जाएगी। अगर नहीं होता है, लेट से ऊपर डायरेक्टली ब्रेकआउट होता है तो डोंट चेज द प्राइस, यहाँ पे एक बार इसको रिटेस्ट के लाने देना, उसके बाद वापस हम एंट्री तलाशेंगे।
बात करते हैं स्टॉक्स की। सबसे पहला स्टॉक हमारे पास जो है, दो स्टॉक निकाल के रखे हैं रेलवे के, काफी अच्छे पैटर्न्स बन रहे हैं, तो इसको आप ध्यान देंगे। बाय द वे यहाँ पे आपको स्टॉक का नाम दिख रहा है बैकग्राउंड में। काफी लोग बोलते हैं कि यहाँ पे जो नाम है ना ऊपर थोड़ा सा दिखता नहीं है, छोटा हो जाता है मोबाइल स्क्रीन पे, तो मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड में वाटरमार्क लगा दिया। यहाँ पे आपके स्टॉक के नेम और सिंबल जो है एनएससी का वो दिख जाया करेगा। आप लोग कमेंट में बताना, अगर ये डिस्ट्रैक्टिंग लग रहा होगा तो मैं निकाल दूंगा, अगर ठीक है तो इसको हम रहने देंगे। नाउ बात करते हैं स्टॉक्स की। सबसे पहला स्टॉक हमारे पास रेल विकास निगम लिमिटेड RVNL। अभी यहाँ पे पैटर्न्स काफी अच्छा बन रहा है। थोड़ा सा मैं इस चार्ट का आपको हिस्ट्री समझाता हूँ। प्राइस को अगर आप ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो एक सिमिलर सा पैटर्न मुझे दिख रहा है RVNL में। यहाँ पे यूजुअली प्राइस 30-40% का अचानक से मोमेंटम करता है, उसके बाद कंप्लीटली साइडवे चला जाता है 4 से 6 महीने के लिए। ये यहाँ पे आपको एक मोमेंटम देखने को मिला, उससे पहले प्राइस कंप्लीटली साइडवेज था। अगेन मोमेंटम के बाद प्राइस 4 से 6 महीने के लिए एक साइडवेज चला गया है। फिर से यहाँ पे जब ब्रेकआउट आपको देखने को मिला तो फिर से एक 50% का मोमेंटम देखने को मिला। अगेन उसके बाद एक करेक्शन और साइडवेज मार्केट। ये यूजुअली प्राइस कर क्यों रहा है? देखो जो भी मीन रिवर्जन होता है ना वो प्राइस को वापस से इसके पास लेके आता है। अभी प्राइस बहुत दिनों तक अपने मीन से दूर नहीं रह सकता है। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये प्राइस डिसेंट है, यहाँ पे प्राइस ऊपर जा तो रहा है धीरे धीरे करके। अभी यहाँ से यहाँ तक देखेंगे आप तो ये 20-25% का मोमेंटम है, लेकिन इसने एक मैनर में स्लो एंड स्टेडी ऊपर गया है। लेकिन ये प्राइस ऐसे मोमेंटम नहीं करता है। अगर प्राइस ने 90 डिग्री मोमेंटम किया है, इट मींस जो भी इसके 20-50 बैंड है या फिर 20 मूविंग एवरेज है वो पीछे छूट चुका है। तो इसको वापस से सूनर और लेटर टेस्ट करने आना होता है। ये प्राइस वापस से सेम चीज वही करने नीचे आया है। अभी यहाँ पे साइडवे चला गया। साइडवे जाने के बाद होता क्या है कि प्राइस जो बैंड होता है ना उसको स्क्वीज करता है। एक बार बैंड स्क्वीज हो गया तो फिर से जो ये मोमेंटम होता है उसके लिए रेडी है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा एक दुविधा क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो आ, ये देखो ये रहा चार्ट आपके सामने, ठीक है। अभी हम जो पैटर्न बना रहे हैं ना, यहाँ पे अभी ब्रेकआउट तो हुआ नहीं है, तो या तो हम कहीं इधर हैं या तो हम कहीं इधर हैं इस वाले पैटर्न में। हो सकता है प्राइस यहाँ से डायरेक्टली निकलना शुरू कर दे, हो सकता है प्राइस 1 से 2 वीक और साइडवे चला जाए। तो आपको लेवल थोड़ा सा लेवल टू लेवल काम करना पड़ेगा। मैं आपको लेवल दे देता हूँ। यहाँ पे अगर 270, यहाँ से दो ढाई परसेंट ऊपर है, यहाँ पे आप धीरे धीरे क्वांटिटी ऐड करना शुरू कर सकते हो। प्राइस अगर 270 के ऊपर क्रॉस करना स्टार्ट करता है, यहाँ पे इसने फेक ब्रेकआउट दिया, स्लो एंड स्टेडी ये ऊपर गया, फिर से ऊपर गया, यहाँ पे एक साइडवेज मोमेंटम ऑलरेडी कर चुका है। तो एक बार अगर 270 को ऊपर के साइड ये क्रॉस करता है तो कम से कम 300 310 का जो रेजिस्टेंस है वहां तक ये अप्रोच करने की कोशिश जरूर करेगा। तो यहाँ पे एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हमारे सामने जनरेट हो रही है, इसको आप कैच कर सकते हैं, इसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी अच्छा पैटर्न है, सिमिलर पैटर्न है, इसको ज़्यादा टाइम पास नहीं करेंगे। यहाँ पे मोर और लेस सेम पैटर्न यहाँ पे भी है, सेम 2050 का हमारा बैंड है। इसका नाम स्टॉक का Indian railway finance corporation IRFC, more और लेस सिमिलर स्ट्रक्चर है। यहाँ पे भी एक ब्रेकआउट लेवल है, प्राइस यहाँ से काफी अच्छा पैटर्न बना रहा है, आपको दिख रहा है ये, ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लो या फिर ये रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लो या फिर जो ट्वेंटी फिफ्टी की हमारी जो बैंड है वो देख लीजिए आप। काफी अच्छा पैटर्न है। प्राइस एक बार ओवर एक्सटेंड हुआ, उसके बाद वापस से करेक्शन करने आया। अगर आप फिबोनाची लगा के भी देखेंगे ना पूरे ट्रेंड का यहाँ से यहाँ तक, तो आपको दिखेगा कि 61% की करेक्शन हो चुकी है। उसके बाद प्राइस स्लो एंड स्टडी ऊपर एक बेस बना रहा है, यहाँ पे बहुत ही जल्दी ब्रेकआउट करने के लिए रेडी है। 150 का जो लेवल है, अगर प्राइस इसको निकालने की कोशिश करता है तो एक अच्छा रैली 170 180 तक आराम से आपको देखने को मिल सकता है आने वाले 15-20 दिन के अंदर अंदर, क्योंकि जो स्टॉक्स है ना 10-10% की कैंडल बनाते हुए सीधा भागता है, जैसे आप पुरानी हिस्ट्री यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो ये दोनों स्टॉक को ध्यान देना, जो भी रेलवे के स्टॉक्स है ना आ, काफी अच्छा पैटर्न बनाने, अब इस वीक निकलेंगे या फिर नेक्स्ट वीक निकलेंगे वो किसी को नहीं पता, आपको दो वीक के लिए इसको ट्रैक करना पड़ेगा। थर्ड स्टॉक हमारे पास एस जे वी एन, नाम यहाँ से आप देख लीजिएगा, S J V N limited करके है। क्विकली यहाँ पे मोर और लेस सेम स्ट्रक्चर है, ब्रेकआउट का सेटअप है। ये एक लाइन मैंने लगा दी है आपके सामने, और यहाँ पे अगर आप देखोगे, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं, देखो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। एक रेजिस्टेंस हमारे पास ये है और ठीक है, ओके ओके, तो ये हमारे पास दो रेजिस्टेंस हो गए, एक हमारे पास सपोर्ट हो गया। नाउ प्राइस ने ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अब सपोर्ट बना चुका है। ये जो एक लेवल था यहाँ पे प्राइस मल्टीपल टाइम कंसोलिडेट किया, ठीक है। प्लस यहाँ पे आपके सामने 2050 की जो बैंड आ रही है उसने इसको स्क्वीज करा है पैटर्न के साथ। उसके बाद फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, ये एक रिटेल सेटअप, फिर ये निकलने के लिए रेडी है। करंट प्राइस पे एंट्री एक बन रही है, हमारा जो स्टॉप लॉस है आइडियली तो इसके नीचे होना चाहिए, बट आप देख लेना अगर 5 से 6% से ज्यादा आ रहा होगा तो 5-6% will be more than enough. आप हो सकता है स्विंग के नीचे अगर आप स्टॉप लॉस लगाओ तो सस्टेन कर जाएगा ये, ठीक है। यहाँ से बिकॉज, अ, अगर आप स्टॉप लॉस 6-7% का भी रखते हो ना तो कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारा जो टारगेट है वो काफी बड़ा है यहाँ पे। अगर ये गैप फिल करने भी जाए, एक सौ चौवन पचपन भी जाए तो यहाँ से फिर भी 10% है, इसके ऊपर निकलेगा तो फिर ये 25% का टारगेट है। तो धीरे धीरे करके इसको आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, धीरे धीरे करके आप ट्रेल कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया आपका, अ, थर्ड स्टॉक। तीनों मोर और लेस सेम पैटर्न पे हैं, जो हमारी 2050 के बैंड होता है उन्होंने प्राइस को फॉलो करा है। अभी यहाँ पे थर्ड स्टॉक, फोर्थ स्टॉक हमारे पास जो है, अ, J S W infrastructure limited करके है, ठीक है। तो ये जो स्टॉक है बिल्कुल, अ, नया I P O का स्टॉक था, अभी 3-4 महीने पहले लॉन्च हुआ इसने। अ, यहाँ पे एक अगर वापस से मैं लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये एक ब्रेकआउट लेवल था, प्राइस ने इसको नीचे की तरफ बुरी तरीके से फेल किया, यहाँ पे लोगों का स्टॉप लॉस हिट कराया, फिर से ऊपर आ चुका है। अभी यहाँ पे वापस से प्राइस बिल्कुल रेडी मुझे दिख रहा है ऊपर जाने के लिए। ये जो 255 का लेवल है यहाँ से 4 रुपए ऊपर है। प्राइस अगर इसको निकालेगा तो एक अच्छा पैटर्न मुझे दिख रहा है, ऑल टाइम हाई जो इसका है एटलीस्ट वहां तक ही जा सकता है, उसके बाद हो सकता है यहाँ पे टाइम पास करे फिर ऊपर जाए। प्राइस नीचे लोगों का स्टॉप लॉस खा के अगर ऊपर आया है तो ये ऊपर जाने के लिए आया हुआ है। यहाँ पे इसने कंसोलिडेट भी कर लिया है, एक अच्छा आपको स्टॉप लॉस का प्लेस भी मिल चुका है। यहाँ से अगर ये 255 का जो लेवल है इसको निकालता है तो एक अच्छा हमारे पास बाइंग सेटअप दिख रहा है, तो इसको आप ट्रैक करेंगे। ये हो गया आपका फोर्थ स्टॉक, मोर और लेस सिमिलर स्ट्रक्चर है। फिफ्थ हमारे पास जो आज का स्टॉक है दैट इज रेमंड लिमिटेड. अभी रेमंड का चार्ट मैं आपको एक बार वीकली शो करता हूं तो आप थोड़ा सा पिक्चर क्लियर होगा। नाउ ये वीकली चार्ट है। अभी हमने जो बैंड की बात करी है 2050, ये प्राइस वीकली में इसको फॉलो कर रहा है। यहाँ पे आप अगर देखोगे तो कितना प्यारा पैटर्न है, नहीं? यहाँ पे प्राइस जब भी एक ओवर स्ट्रेच हो जाता है, इसने बैंड के पास टेस्ट करना है। प्राइस यहाँ पे ओवर स्ट्रेच हुआ, ये वापस से बैंड पे इसने टेस्ट किया। बैंड पे टेस्ट करने के बाद प्राइस साइडवेज जा चुका है। अभी साइडवेज जाने के बाद अपने रेजिस्टेंसेस को इसने फेस कर रहा है। यहाँ से अगर ये निकलता है तो ऑल टाइम हाई पे भी नहीं रुकेगा। ऑल टाइम हाई हालांकि यहाँ से 10-12% है तो इतना स्विंग के लिए मोर देन एनफ है, लेकिन चार्ट देख के क्लियर दिख रहा है कि अगर ये निकलेगा ना तो वो ये स्ट्रक्चर है। यहाँ से अगर निकलेगा तो 50% की मोमेंटम यहाँ पे कहीं नहीं गया हुआ है। तो अगर आप पोजिशनल देखना चाहते हो तो भी आप देख सकते हो, अगर आपको स्विंग के लिए चाहिए तो मैं आपको लेवल्स दे देता हूँ। ये देखो यहाँ पे एक हमारे पास ब्रेकआउट का लेवल है, ये हमारे पास एक एज अ टारगेट आप बोल सकते हो, या फिर नेक्स्ट हमारे पास जो रेजिस्टेंस है, ठीक है। नाउ यहाँ पे पैटर्न आपको क्लियर दिख रहा है, ये हमारे पास एक इंपॉर्टेंट लेवल था, यहाँ से इसने फॉल करा, उसके बाद वापस से ये लेवल पे टेस्ट हुआ है। टेस्ट होने के बाद फिर से नीचे गया, जो लोग यहाँ पे बैठे हुए थे उनको निकाल दिया वापस से, उनका स्टॉप लॉस सारा यहाँ पे हिट करा है, फिर से झटके से ये ऊपर आ गया है। एक वन वे रैली में आया है, इसलिए किसी को मौका नहीं मिला है, तो स्टॉक अभी हल्का है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वापस से लेट्स से कि ये जो डोजी इसने इन्वर्टेड बनाई हुई है, इसका हाई क्रॉस होने दीजिए एक बार 1960, 1960 के ऊपर अगर निकलेगा तो फिर यहाँ पे 2200 डायरेक्टली बिल्कुल रेडी है। स्टॉप लॉस आपका यहाँ से 5 से 6% अगेन जो भी ब्रेकआउट लेवल होता है ना उसके नीचे आप स्टॉप लॉस डाल के यूज कर सकते हैं, बिकॉज अगर ब्रेकआउट हो चुका है तो प्राइस को वापस से रेंज के अंदर नहीं आना चाहिए। लास्ट स्टॉक आज का जो हमारे पास है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस। अभी यहाँ पे वापस से मैं आपको वीकली पे ले चलता हूँ, ये रहा वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे एक पैटर्न दिख रहा होगा, मैं आपको पैटर्न थोड़ा सा ना ड्रॉ करके दिखाता हूँ। प्राइस यहाँ से एक टॉप बना के नीचे आया, ठीक है, फिर से ये एक बार रिट्रेसमेंट करने ऊपर गया, वापस से प्राइस नीचे आया, लेकिन इसने जो लो है इसको ब्रेक किया। अगेन ये एक टॉप बनाता है लेकिन जो हाई है इसको ब्रेक नहीं कर पाता है, फिर से एक लो बनाता है जो कि अपना जो प्रीवियस लो था उसके ऊपर आ चुका है। अब यहाँ से ये निकलने के लिए रेडी हो रहा है। तो यहाँ पे अगर आप पैटर्न देखेंगे तो ये पैटर्न आपको क्लियरली बोल रहा है कि यहाँ से प्राइस अगर निकलेगा तो डायरेक्टली 700 का लेवल आपके सामने है। तो अगर ऐसा क्लियर पिक्चर आपके सामने है तो डेफिनेटली यहाँ पे एक एंट्री बनती है। अभी यहाँ पे इसको आप इन्वर्टेड हैमर बोल लो या फिर प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर बोल लो, क्योंकि यहाँ पे जो हमारे पास लोज थे वो लोअर लो में शिफ्ट होते जा रहे थे, जो हमारे पास हाइज थे वो दोनों भी लोअर हाइज में शिफ्ट होते जा रहे थे, ठीक है। अभी यहाँ पे पहले तो लोज ऊपर शिफ्ट हुए, अब यहाँ पे धीरे धीरे जो प्रीवियस हाई थे उसके ऊपर ये निकल चुका है। तो कंप्लीटली प्रॉपर स्ट्रक्चर दिख रहा है मुझे। करंट प्राइस पे अगर आपको थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन मिल जाए तो बेस्ट आइडिया होगा। हमारी एंट्री धीरे धीरे दो ट्रांचेज बना सकते हैं, एक हाफ क्वांटिटी डायरेक्टली इमीडिएटली आप बाई कर सकते हो, बाकी अगर यहाँ पे आपको कुछ डोजियां मिलती हैं या फिर एक रिट्रेसमेंट मिलता है तो आप बाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से आपका जो स्टॉप लॉस है बहुत कम है, जो रेंज है उसके जस्ट नीचे लेट्स से कि फाइव सेवेंटी के आसपास मान लीजिए, फाइव एटी मान लीजिए, और उसके ऊपर जब निकलेगा तो डायरेक्टली सेवन हंड्रेड का हमारे पास टारगेट दिख रहा है। तो काफी अच्छा पैटर्न है, इसको आप डेफिनेटली चेकआउट करेंगे। ये छह स्टॉक्स थे जो कि ब्रेकआउट के वर्ज पे हैं। नेक्स्ट वीक या फिर नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक में आपको डेफिनेटली दस दस परसेंट का मोमेंटम भी देखने को मिल सकते हैं। इनको आप डेफिनेटली ट्रैक करेंगे। आइए लास्ट वीक स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक हमारे पास था फिन पाइप्स, फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज बोल सकते हो आप। इसका मैं डेली स्विच कर लेता हूँ। इसमें अगर हमने देखा था इस पॉइंट पे अभी भी तीन चार परसेंट ऊपर काम कर रहा है, प्राइस ऊपर सात आठ परसेंट गया था लेकिन वापस से नीचे उतार दिया है। कोई बात नहीं, आपका जो स्टॉप लॉस है वो है टू फोर्टी के आसपास, बिकॉज हमारा ये ब्रेकआउट लेवल था, तो इसको वापस इसके नीचे नहीं आना चाहिए, ठीक है। सेकंड स्टॉक हमारे पास जो है हेवेल्स है। हेवेल्स में हमने इस कैंडल बात करी थी, धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। ये थोड़ा सा हैवी स्टॉक है, लार्ज कैप है, तो ये स्टॉक ऐसे ही चलते हैं, ऊपर जा रहा है धीरे धीरे, अभी भी तीन चार परसेंट ऊपर काम कर रहा है। थर्ड स्टॉक हमारे पास आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, हमने इस पॉइंट पे बात करा था, चार परसेंट ऊपर अभी भी काम कर रहा है और बहुत अच्छा पैटर्न इसने बनाया हुआ है। अगर मैं आपको इसका वीकली दिखाऊं ना तो आपको दिखेगा, ये देखिए ये पैटर्न इसका वीकली चार्ट में एक मैसिव ब्रेकआउट है, उसके बाद एक टॉप क्लास की डोजी इसने बनाई हुई है। तो इधर आप नेक्स्ट वीक के लिए आईसीआईसीआई जीआई को कंसिडर कर सकते हो या फिर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, जो भी लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर है ना वो नेक्स्ट वीक के लिए मुझे काफी अच्छा दिख रहा है, तो इसको आप उस तरीके से देखेंगे। अभी भी जिन्होंने नहीं लिया है इसमें कुछ नहीं बिगड़ा हुआ, बहुत प्यारा पैटर्न, इसको आप देख सकते हैं। थर्ड हमारे पास आई एफ बी लिमिटेड, इसमें अगर आपने एंट्री बनाई है तो स्टॉप लॉस ये जो ट्वेंटी मूविंग एवरेज उसके नीचे डाल के रखना। क्यों? क्योंकि आ, इसका मैं आपको वीकली दिखाता हूँ। ये देखो ये वीकली चार्ट है। अभी अगर आप वीकली चार्ट में देखेंगे तो इसमें क्या बिगड़ा हुआ है, कितना प्यारा पैटर्न है। प्राइस अभी जब लॉन्ग टर्म के स्ट्रक्चर से निकलता है ना तो यहाँ पे वॉलेटिलिटी बिल्कुल जायज है। ये वन वे रैली में ऊपर गया है, हो सकता है यहाँ पे एक दो वीक और साइड भी चला जाए, लेकिन एक बार निकलेगा ना तो प्राइस डबल करेगा इसको। क्यों? क्योंकि 10 साल से अंडर परफॉर्म कर रही है स्टॉक्स। तो अगर ये निकालता है लेट्स से यहाँ से 1500 1520 के लेवल निकलेंगे तो 2000, 2500, 3000 भी आने में इसको कोई देर नहीं लगने वाली, ठीक है। तो उस तरीके से इसको देखेंगे। अगर यहाँ पे आपको 10% का स्टॉप लॉस लग रहा है तो यहाँ पे आपके आने के लिए 50% सामने दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो ये आपको होल्ड कर सकते हैं इसको। लास्ट हमारे पास जो स्टॉक था वंडरेला हॉलीडेज, ये भी धीरे धीरे करके चल रहा है। हमने बात की थी इस कैंडल पे, अभी ब्रेकआउट के ऊपर फाइनली यहाँ पे कंफर्मेशन आ चुकी है। स्टॉप लॉस आपका अब शिफ्ट करके, पहले हमने यहाँ रखा था 920, अब शिफ्ट करके आपको 975 पर रख लेना है, ठीक है। तो ये कुछ स्टॉक्स थे इस वीक को नेक्स्ट वीक के। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। कोई डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। वीडियो कैसे लगी मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। That's it for today, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thanks for watching.